Hello hello friends well ज़िंदगी कैसी है पहेली ये हाय, कभी तो हंसाए कभी ये रुलाए। ज़िंदगी कैसी है पहेली ये हाय, कभी तो हंसाए कभी ये रुलाए। है ना? बिल्कुल सही बात है। यही है ज़िंदगी, कभी ये हंसाती है तो कभी ये रुलाती है। तो कॉल वीडियो को लाइक कमेंट करो।
वीडियो को लाइक कमेंट करो।
ऐसे कहा जाता है। बोला था राधे राधे दोस्तों।
ये कुत्ता कहते हैं।
नहीं नहीं पहले बोलो राधे राधे दोस्तों।
डाली डाली तो
वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, मेरे चैनल को आगे बढ़ाइए।
लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, मेरे चैनल को आगे बढ़ाइए।
तो चलिए दोस्तों फिर नहा कर मिलते हैं और बनाएंगे फिर सिवैयाँ और खाएंगे।
मामा मामा अब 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 बालों में अब बालों में पानी डाल सकते हैं।
Yes. Hello hello friends, welcome back to my channel, welcome back to my new blog video. दोस्तों ये वीडियो पिछले वीडियो के आगे का वीडियो है, यहाँ तक तो आपने वीडियो को वॉच किया था, उसके आगे का वीडियो शेयर कर रही हूँ।
तो दोस्तों उसके बाद फिर मैं नहा कर आ गई थी और नहाने के बाद तुरंत जब तक मैं नहाई नहीं, जब तक सूर्यान पूर्ति को नहलाई और मैं नहाई तब तक ये आ गए। तो ये लेकर आए हैं ब्रेकफास्ट। तो आज संडे था, बहुत दिनों बाद मैंने मार्केट से मंगवाया, अदरवाइज़ मैं मार्केट से नहीं मंगवाती हूँ अब। लेकिन इनकी आदत तो बचपन से ही है, मतलब मार्केट का खाने के लिए। तो हमारी उनकी कोई किसी बात पर बहस चल रही थी, पता नहीं किस बात पे बहस चल रही थी, बट बहुत सीरियस बहस चल रही थी। और जब भी मैं नहा लूँ, नहाने में ही मुझे इतना टाइम लग गया कि इतनी दूर गए थे उसके बावजूद मुझे इतना टाइम लग गया, क्योंकि ना आप बच्चे को भी नहलाना, फिर कपड़े धुलना, फिर खुद नहाना और सब चीज़ों को समेट कर आना, क्योंकि अभी ये और इनके महारानी जी जो साथ गई थी वो भी नहाएंगी, तो हमारी बड़ी बेटी और ये रह गए नहाने के लिए। तो आज संडे है, देखो ये नहाते भी हैं कि नहीं, क्योंकि इनको कोल्ड हो रखा है और फीवर भी था रात में, आप देखते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंदूर वगैरह लगा रही हूँ, तो मैं पूजा करने जा रही हूँ। बस पूजा करके फटाक से बस इन लोग को लंच लगा देंगे। मैंने कहा लाल तुम लोग का लगा देते हैं, तुम लोग कर लो। तो बोले नहीं साथ में करेंगे, तो हमने कहा चलो ठीक है। तो मैं बस यहाँ पर थोड़ा सा सिंगार मेकअप जो भी समझिए वो डेली का वो कर लेते हैं, उसके बाद फिर मैं पूजा करने जा रही हूँ दोस्तों। और यहाँ पे बहुत सीरियस मैटर चल रहा था, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था मैं बताऊँ या ना बताऊँ आपको।
मैंने कहा बताऊँगी तो आपको लोगों को लगेगा हर चीज़ बता देती हैं ये। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, फिर वॉइस ओवर कर दिया मैंने। वैसे तो हमारा और आपसे कुछ छुपा नहीं है, मैं लेकर के आज चल रही हूँ नाश्ता। तो चलिए कोई बात नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। और मैं यहाँ पर नाश्ता लगा रही हूँ तो मैंने एक प्लेट निकाली है और सभी का नाश्ता अलग ही अलग पैक है। तो उसको अलग अलग ही निकाल देंगे। तो बस मैं यहाँ पे बड़ी प्लेट लेकर आ गई थी, फिर मैंने देखा इसमें पैक है तो ये देखिए पूरा उल्टा ही है। तो सारे छोले वगैरह तो भीगी, सारे छोले वगैरह तो गिर ही गए होंगे। तो यहाँ पर दो दो भटूरे लेकर आए थे मतलब दो या तीन, पाँच भटूरे लेके आए थे और इसमें देखते हैं क्या है। तो चलिए वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करिएगा। वैसे अब मैंने मार्केट का बहुत कम कर दिया है इनको बोल बोल कर, क्योंकि इनको नुकसान भी करता है, लेकिन बच्चों की इच्छा थी कि आज संडे है तो कुछ बाहर से खाना है। तो मैं तो कह रही थी, मैंने जब इसको खोला ना तो मैंने कहा चलो ठीक है, भटूरे तो ठीक है ठीक है, इसके साथ छोले बनाने में टाइम लगता है थोड़ा, छोले में ही टाइम लगता है, भटूरे में कोई टाइम नहीं लगता दोस्तों। लेकिन इनका मन था बहुत दिनों से मतलब आया भी नहीं था मार्केट से तो हमने कहा चलो ठीक है, बच्चों को खिला देते हैं। मेन बच्चों का ही रहता है और हम लोग का तो क्या है, हम लोग तो बहुत कुछ खाया है। अब बच्चों की इच्छाएँ नहीं कम करनी चाहिए। तो बस यहाँ पर मैं इन लोग की प्लेट लगा रही तो सबसे पहले मैं पूर्ति और सूर्यांशी को दे दूँगी। तो ये देखिए इसके साथ सूखे आलू हैं और छोले हैं और ये है आम के जो कली होती है ना आम, सूखा आम, ड्राई मैंगो पीसेस जो होते हैं उसका ये गलका बनता है यहाँ पर लखनऊ में मीठी चटनी। ये बहुत टेस्टी लगती है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगती है। और तीखी तीखी सब्जियाँ हैं उनके साथ ये चटनी डालकर खाओ, बहुत टेस्टी लगती है। स्पेशली ये चटनी की वजह से ही इसकी दुकान बहुत चलती है। और ये जानते हैं कोई ऐसी ऐसी दुकान से नहीं आया है, ये आया है हमारे हस्बैंड जी जब कॉलेज करते थे, जुबली इंटर कॉलेज, वहाँ से आया। स्टेशन के पास में इनका कॉलेज था, सिटी स्टेशन के पास, वहीं पे जुबली कॉलेज है, वहीं से इन्होंने सारी पढ़ाई की है। आधी पढ़ाई घर के सामने से की और आधी पढ़ाई की है जुबली इंटर कॉलेज से, डिग्री कॉलेज से। तो वहाँ से वहाँ पे ये खाते थे ये समोसे, छोले, समोसे नहीं, छोले भटूरे और ये पूड़ी बनाता था। तो बस यहाँ पर सभी की प्लेटें लगा देती हूँ, आप लोग भी आ जाइए और खाकर बताइए कैसी लगी। वाकई में इसके खस्ता जो होता है ना वो वो नहीं मिला, उसके खस्ते में बड़ा टेस्ट रहता है, हींग का, मसालों का बहुत अच्छा फ्लेवर रहता है, बिल्कुल नेचुरल तरीके से बनाता है, बहुत ही यम्मी बनाता है। और यहाँ की जितने लोग बेचते हैं उन सबसे रेट में भी ठीक है और स्वाद में तो बहुत ही लाजवाब है।
जितने भी हमारे लखनऊ से रिलेटेड है ना, एक बार जाकर जुबली ज़रूर खाएं खस्ता, और मेन तो खस्ता ही खाएं, खस्ते में बहुत स्वाद है। बाकी ये सब चीज़ें तो हर जगह मिलती है और रेट वाइज भी बहुत अच्छा है। तो मैं आपको किसी दिन ले चलूँगी दोस्तों, आपको वहाँ पे बहुत अच्छा लगने वाला है और वाकई कहेंगे दीदी सच में आप सही बोल रही थी, यहाँ पे वाकई बहुत टेस्टी मिलता है। हमारे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। सिटी स्टेशन के साइड में जुबली इंटर कॉलेज, वहाँ पर जा कर के आप देखोगे ना तो दो दुकानें हैं, एक पे भीड़ बहुत लगती है, कोना कॉर्नर वाली जो दुकान है वो दुकान ही बेस्ट है। पूर्ति पीछे पीछे लाइट जल रही, आ जाओ आ जाओ। सो, दोस्तों ये जो ब्लॉग है ये इसके आगे का ब्लॉग ये मेरे मायके का है। जब मैं दिवाली के दूसरे दिन अपने मायके गई थी दोस्तों, वहाँ पर हम लोगों ने सारे पटाखे जलाए थे क्योंकि यहाँ पर तो आग लग गई थी ना दोस्तों। फिर हम लोग मम्मी क्या गए थे तो मम्मी देखिए फुलझड़ी जला रही हैं। I hope so कि आपको ये वीडियो शेयर किया था कि नहीं किया था, मुझे लगता मैंने नहीं किया है। और ये है मेरी मम्मी जो फुलझड़ी जला रही हैं। दोस्तों अब मुझे बिल्कुल मायके आने का मन नहीं करता, मेरे पापा और मेरे भाई जब से ख़त्म हुए हैं तब से मेरा बिल्कुल मन नहीं लगता, लेकिन बच्चे छोटे हैं ना इस वजह से। इस बार तो बेटा भी नहीं आया मेरा दिवाली में, तो मेरा भी और भी मन नहीं था, लेकिन मैं दिवाली के दूसरे दिन आई। दिवाली वाले दिन मेरी मम्मी लोग बहुत फ़ोन कर रही थी। आजकल मेरे चाचा जी भी आए हुए हैं, उनकी हेल्थ अच्छी नहीं है। और यहाँ पे जितने भी पटाखे लाए थे इन्होंने सारे यहीं के यहीं पे मतलब छुड़ाए, क्योंकि वहाँ पे जब अनार वगैरह जलाया था ना तो लास्ट टाइम आपने देखा होगा दिवाली के दिन बहुत आग लग गई थी और मैं यहाँ पर खड़ी हूँ। और आज जानती है क्या हुआ, आज मेरी सूर्या जो पूर्ति है ना उसकी ड्रेस जल गई दोस्तों, बच गई। वो जो वहाँ से बम जला रहा था कोई, पता नहीं किसने जलाई थी, वहाँ की पूरी चिंगारी कमरे के अंदर खड़ी थी, वहाँ पर आके उसके नीचे सरारे में लग गई जो सलवार होती है, उसे हम लोग का मूड ख़राब हो गया। एक और लड़की जली नहीं, यही बहुत बड़ी बात है, उसको पता भी नहीं चला और हम लोग को बताया भी नहीं बच्चों ने कि उसके मतलब सलवार में आग लग गई थी। और मैं बहुत टेंशन में आ गई थी दोस्तों, मैं क्या बोलूँ, बच्चे तो माँ की जान होते हैं। और ये कहने लगे देखो तुमने ध्यान नहीं दिया, मैंने कहा मैं क्या करूँ, बच्चे हैं छोटे छोटे, मैं क्या कर सकती हूँ। लेकिन वो बात है ना कि अगर बच्चों को कुछ भी होता है ना तो माँ की गलती आती है बस, और किसी की नहीं। आखिर लोग ऐसा क्यों करते हैं, माँ की सारी गलती क्यों देते हैं। मैं तो इनके साथ पटाखे में हेल्प करा रही थी क्योंकि ये हमसे कह रहे थे मुझे हेल्प कराओ, तो मैंने हेल्प कराई क्योंकि बच्चे छोटे हैं ना, बच्चों को मैं दूर ही रखती हूँ। तब भी देखिए कमरे के अंदर जाके चिंगारी उसका सलवार जल गया, हम लोग तो इधर बम जला, जब ये जला रहे थे ना तभी हुआ है, उसी टाइम हमने पूर्ति से थोड़ी सी दूरी बनाई थी। और यहाँ पे देखिए चिंग फिर क्या हुआ कि कमरे में आके जला रहे थे। ये जो चिकरगन्नी होती है ना, चकरगन्नी, इसकी वजह से इनका भी पजामे में छेद हो गया था हल्का सा, बिल्कुल पॉइंट वाला।
मैंने मना भी किया था कि वहाँ से हट जाओ हट जाओ हट जाओ, नहीं सुन रहे थे। और देखिए इनका भी पैजामे हल्का सा बिल्कुल पॉइंट भर भर के हुआ था। और यहाँ पे देखिए घर के अंदर जो है गैलरी है ना, मेरे मायके की जो गैलरी है, अभी उतना अच्छे से बना नहीं है दोस्तों, लेकिन बस जो भी है मेरा अपना घर है, यही बहुत है। ऊपर किराएदार है, नीचे भी एक डॉक्टर बैठता था, वो इस समय चला गया। चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलते हैं आप सभी से नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय।